कल्यूग में सती बन एक महिला ने काल से की अपने पती के प्राणों की रक्षा बजरंग पली ने कैसे दिखाया अपना चमतकार आज किस खास वीडियो में हम यही जानेंगे आप देख रही हैं हनुमान तर्शन अरुराचल प्रदेश के जंगल में व्रद्ध दमपती रहा करते थे दोनों बहुत गरीद थे उन्होंने कुछ लकडियों को घास पूस का चपपर बना कर अपनी एक छोटी सी कुटिया बना रखी थी जिसमें वहें दोनों सुखी जीवन व्यतीत कर रहे थी पती जंगल के आसपास से कुछ लकडिया काटकर पास के गाउं में बेचता और लकडिया बेचकर जो पैसा आता उसी से अपना घर चलाया करता शाम को जब वहें घर आता तव हैं दोनों पती पत्नी पास के हनुमान मंदिर में जाकर मंदिर को साफ करते प्रती एक मंगलव पति हनुमान जी की सिंदूर से पूचा करता। दोनों हनुमान चालिसा का बाट करते और भोग लगाकर प्रसाद ग्रहन कर वापस अपने घर आ जाते। दोनों का जीवन सुख में अव्यतित हो रहा था। वो दोनों हनुमान जी के असीम भक्त थे। एक दिन जब पति पास के गाउं से लकडिया बेच कर घर आया तो उसकी तबियत कुछ बिगड गई। पत्नी ने ये देखा तो वो घबरा गई। उसे ठंडी पानी की पट्टियां उसके माथे पर रखी। परंतु कुछ भी असर नहीं हुआ। वो गाउं की और किसी हतीम वैत को प्लाने गई। परंतु जंगर के डर से कोई आने को तयार नहीं था। वो वापस आई। तो उसने देखा कि उसके पती की तबियत अब बहुत ज्यादा बिगड चुकी है और शरीर मुर्चित हो चुका है। अब तो शरीर हिल भी नहीं रहा था। आखे भी बन थी वो बहुत भैबीत हो गई। जब अपने पती की तबियत अपनी आखों के सामने बिगडते हुए उसने देखा तो वो कुछ नहीं कर पाई। और उसे कोई और मार्ग नजर नहीं आया। तब पत्नी ने हाथ जोड़कर हनुमान जी को याद किय और प्रात्ना की हे भगवान तुझे सौगंध है मेरी मेरे पती को बचा ले भगवान। इतना कहते कहते उसकी आखों से आसू चलक उटे। भजरंग बली को स्मरन किये कुछ ही समय हुआ था कि इतने में ही एक तीर्व ब्रकाश उस व्रिद्ध महिला को जंगल के बीच से अपनी कुटिया की और बढ़ते हुए नजर आया। उस प्रकाश को अपनी और बढ़ता देख वो थोड़ी डर सी गई। तीर्व प्रकाश कुटिया के निकटा कर कुटिया में प्रभेश कर गया और व्रिद्ध महिला के पती के उपर से गुजर गया। जैसे ही प्रकाश श्वृद्ध महिला के पती के ऊपर से गुजरा, उसके मुर्चित शरीर में कुछ हल्चल सी पैदा होटी, बंद आखे भी खुलने लगी, ये देखकर पत्मी को कुछ समझ नहीं आया, वो आश्चरे में पड़ गई, परंतु वहें अपने पती को ठीक होते देख बहुत सब हुआ कैसे, फिर पत्नी ने जो कुछ भी हुआ था वो सब अपने पती को बताया, जिसे सुनकर पती के होश उड़ गए, और आखों से आसु छलक उठे, पती बुला कि आज तो मुझे काल के दर्शन हुई ही गए थे, परंतु तुम्हारे बजरंग बली के प्रतियास् सब्सक्राइब करें, और ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें, मिलेंग अगली बार एक नई खास वीडियो के साथ, अब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, देखते रहिए, हनवान दर्शन